सो हेलो एवरीवन, ये है RELIANCE HOME FINANCE के QUARTER 1 के रिज़ल्ट। तो यहाँ पर देखते हैं इस शेयर के रिज़ल्ट कैसे रहे हैं। तो शुरुआत करते हैं इस शेयर के हम टोटल इनकम से। तो टोटल इनकम जो ईयरली बेसिस में जनरेट हुई थी वो 93.76 करोड़ थी, जो अब यहाँ पे डिक्रीज़ होके 0.12 करोड़ क्वार्टरली बेसिस में हो गई है। आगे हम एक्सपेंसेस को भी देखेंगे तो यहाँ पे 297.04 करोड़ इस शेयर के ईयरली एक्सपेंस थे, जो अब यहाँ पे लॉस में यानी डिक्रीज़ होकर के 6.5 यहाँ पे करोड़ हो चुके हैं। या आगे हम इस शेयर के टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम को देखते हैं। 139.75 करोड़ यानी कि लॉस में है इस शेयर के ईयरली बेसिस में कॉम्प्रिहेंसिव इनकम, जो यहाँ पे बढ़कर अब 6.53 करोड़ हो गए हैं। अर्निंग पर शेयर जो है यहाँ पे इसका ईयरली बेसिस में टू रुपये पॉइंट एटी एट पैसे था, लेकिन जो ब्रैकेट में है अर्निंग पर शेयर तो इस वजह से लॉस में है। अब यहाँ पे क्वार्टरली बेसिस में 0.13 पैसे हो गया है। ओवरऑल तो जो शेयर के रिज़ल्ट है यहाँ पर अच्छे नहीं आए हैं। वैसे अगर आप इस शेयर को यहाँ पे होल्ड करना चाहते हैं तो LONG TERM के पर्सपेक्टिव से होल्ड कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से अगर आप इस शेयर को यहाँ पे बाई या सेल करना चाहते हैं तो इस शेयर को यहाँ पे ऐसा भी कर सकते हैं, वरना इस शेयर को होल्ड करना चाहे तो LONG TERM के पर्सपेक्टिव से होल्ड करके छोड़ दीजिए। नहीं तो अगर आप इस शेयर को सेल करना चाहे तो 1 से 2 मंथ्स वेट करके भी सेल कर सकते हैं।